तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Exservicemen भाइयों के लिए तीन नई Government Jobs के बारे में। इन जॉब्स की पूरी डिटेल्स आपको हमारे एंड्रॉयड ऐप पे मिल जाएगी, जिसका नाम है CG Resettlement. तो इस ऐप की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे पहली job airport authority of India की तरफ से निकल के आ रही है। ये वैकेंसी दोस्तों senior assistant and junior assistant post के लिए है। तो चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं जॉब इन्फॉर्मेशन की तरफ। और इस जॉब के लिए आपको थर्टी वन थाउजेंड से लेके one lakh ten thousand rupees per month की सैलरी दी जाएगी। ये जॉब दोस्तों गोवा, गुजरात, मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र स्टेट के लिए है। और यहाँ पे टोटल 55 वैकेंसीज निकाली गई है, जिसमें से दोस्तों नौ वैकेंसीज Exservicemen भाइयों के लिए रिजर्व रखी गई है। एज लिमिट की अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे मैक्सिमम एज थर्टी ईयर्स रखा गया है, प्लस यहाँ पे एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन भी गवर्नमेंट के रूल के अनुसार दिया जाएगा। इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट 14 नवंबर 2022 रखा गया है और इसके लिए आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे दोस्तों क्वालिफिकेशन में masters, BCom and minimum 50% mark के साथ ट्वेल्थ पास की रिक्वायरमेंट बताई गई है। इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए Exservicemen भाइयों को कोई भी एप्लीकेशन फ़ी पे नहीं करनी पड़ेगी। इस जॉब के लिए दोस्तों आप महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, गोवा स्टेट से अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन की तरफ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन में आपका जो सिलेक्शन होने वाला है इस जॉब के लिए, ये कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो कि ऑनलाइन होगी, उसी के साथ certificate verification, medical fitness test, driving test, physical endurance test, इन टेस्ट के बेस पे होगा। इन सब के बेस पे आपका सिलेक्शन होगा। एग्जाम डिटेल्स में अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो एग्जाम के लिए टोटल हंड्रेड मार्क्स होंगे। एग्जाम दोस्तों पार्ट ए और पार्ट बी दो ऐसे पार्ट में डिवाइडेड होगी। पार्ट ए में जो आपके दोस्तों क्वेश्चंस मिलेंगे वो आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग मिलेंगे। एग्जामिनेशन के पार्ट बी में जो दोस्तों आपके लिए सब्जेक्ट्स होंगे उसमें general knowledge, general intelligence, general aptitude और इंग्लिश, ये सभी सब्जेक्ट्स होंगे। उसी के साथ दोस्तों आप यहाँ पे नीचे वैकेंसीज का पोस्ट वाइज बाइफिकेशन देख सकते हैं। सीनियर असिस्टेंट के लिए छः में से एक पोस्ट होगी। सीनियर असिस्टेंट फाइनेंस के लिए बारह में से दो पोस्ट होगी। Junior assistant fire and service के लिए तेईस में से छः पोस्ट होंगी। दोस्तों अगर आपको इस जॉब के बारे में और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप यहाँ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो। हमने जॉब डिस्क्रिप्शन सेक्शन में ऑफिशियल नोटिफिकेशन की लिंक दी हुई है, तो नोटिफिकेशन डाउनलोड करके ध्यान से पढ़ लीजिए, उसके बाद ही इस जॉब के लिए अप्लाई कीजिए। दोस्तों अगर आपको इस जॉब के लिए अप्लाई करना है तो हमने यहाँ पे अप्लाई की लिंक भी दी है। इस लिंक के माध्यम से पहले आपको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना होगा, उसके बाद आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही दोस्तों हमने यहाँ पे एक वीडियो की लिंक भी दी है। अगर आपको जानना है कि किस तरीके से आपको इस जॉब के लिए स्टेप बाय स्टेप तरीके से अप्लाई करना है तो इस वीडियो के माध्यम से पूरी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आप देख सकते हो।
तो चलिए दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं दूसरी जॉब की तरफ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, ये job Madhya Pradesh professional examination board की तरफ से यानी कि एम पी पी ई बी की तरफ से निकल के आ रही है। ये वैकेंसी दोस्तों I T I training officer post के लिए है। चलिए आगे बढ़ते हैं जॉब इन्फॉर्मेशन की तरफ। जॉब दोस्तों गवर्नमेंट सेक्टर की जॉब है और इस जॉब के लिए आपको 32,800 से लेके वन लाख थ्री थाउजेंड रुपीज़ की सैलरी दी जाएगी। ये जॉब दोस्तों मध्य प्रदेश स्टेट के लिए है और यहाँ पे टोटल 305 वैकेंसीज निकाली गई है, जिसमें से दोस्तों 29 वैकेंसीज Exservicemen भाइयों के लिए रिजर्व रखी गई है। एज लिमिट की अगर हम यहाँ पे बात करें तो मैक्सिमम एज 40 ईयर्स रखा गया है। प्लस यहाँ पे Exservicemen भाइयों के लिए एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन भी गवर्नमेंट के रूल के अनुसार दिया जाएगा। इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट 15 नवंबर 2022 रखा गया है और इसके लिए आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे दोस्तों क्वालिफिकेशन में आईटीआई या डिग्री या डिप्लोमा की रिक्वायरमेंट बताई गई है। एप्लीकेशन फ़ी में अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो अनरिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट्स को फाइव हंड्रेड रुपीज़, उसी के साथ S C S T P W D candidates को टू हंड्रेड एंड फिफ्टी रुपीज़ की एप्लीकेशन फ़ी एप्लीकेबल होगी। इस जॉब के लिए दोस्तों आप मध्य प्रदेश स्टेट से ही अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन की तरफ। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो मोड ऑफ सिलेक्शन में आपका जो सिलेक्शन होने वाला है ये रिटन टेस्ट के बेस पे होगा, जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप होगी। एग्जामिनेशन डिटेल्स में अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो आपकी जो रिटन टेस्ट होने वाली है उसके लिए टोटल 100 मार्क्स होंगे। ट्रेड रिलेटेड टॉपिक्स के लिए 75 मार्क्स होंगे, उसी के साथ अदर सब्जेक्ट्स के लिए 25 मार्क्स होंगे। सब्जेक्ट्स में अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो mathematics and science, general knowledge, logical reasoning, basic computer knowledge, ये सभी सब्जेक्ट्स होंगे। एग्जाम सेंटर्स में यहाँ पे दोस्तों भोपाल, ग्वालियर, इंदौर, जबलपुर, रतलाम, सागर, उज्जैन, ये सभी एग्जाम सेंटर्स हैं। पोस्ट वाइज वैकेंसी दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं Exservicemen के लिए, मेल एंड फीमेल के लिए। इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की एक वैकेंसी मेल के लिए और फीमेल के लिए एक है। डीजल मैकेनिक के लिए तीन वैकेंसीज है मेल के लिए और फीमेल के लिए एक है। Refrigerator and air conditioner mechanic के लिए एक वैकेंसी फीमेल के लिए है। ड्राफ्ट्समैन मैकेनिक के लिए एक वैकेंसी मेल के लिए है। ड्राफ्ट्समैन सिविल के लिए एक वैकेंसी मेल के लिए है। इलेक्ट्रिशियन के लिए चार वैकेंसीज मेल के लिए है और एक वैकेंसी फीमेल के लिए है। Computer operator and programming assistant के लिए चार वैकेंसीज मेल के लिए है और एक वैकेंसी फीमेल के लिए है। फिटर के लिए एक वैकेंसी मेल के लिए है। आईटीआई ऑफिसर मैथ्स ड्राइंग के लिए दो वैकेंसीज मेल के लिए है और एक वैकेंसी फीमेल के लिए है। यहाँ पे दोस्तों कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे Exservicemen के लिए रिजर्वेशन का बाइफिकेशन दिया गया है। इलेक्ट्रॉनिक्स मैकेनिक के लिए एक वैकेंसी फीमेल के लिए है। डीजल मैकेनिक के लिए एक वैकेंसी मेल के लिए है। ड्राफ्ट्समैन सिविल के लिए एक वैकेंसी मेल के लिए है। इलेक्ट्रिशियन के लिए एक वैकेंसी फीमेल के लिए है। ऑपरेटर एंड प्रोग्रामिंग असिस्टेंट के लिए एक वैकेंसी फीमेल के लिए है। उसी के साथ फिटर के लिए एक वैकेंसी मेल के लिए है। कैंडिडेट्स जो है वो एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे।
ऑनलाइन फॉर्म फिलअप करते वक्त कैंडिडेट्स कम से कम चार एग्जामिनेशन सेंटर्स को सिलेक्ट करें। एग्जामिनेशन का जो रिज़ल्ट है वो वेबसाइट पे डिक्लेयर किया जाएगा। उसी के साथ यहाँ पे बताया गया है कि Exservicemen जो है वो अगर मल्टीपल पोस्ट के लिए अप्लाई करेंगे तो उनको हर एक पोस्ट के लिए हर एक अलग अलग पेमेंट करना होगा। दोस्तों, अगर आपको इस जॉब के बारे में और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप यहाँ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो। हमने जॉब डिस्क्रिप्शन सेक्शन में ऑफिशियल नोटिफिकेशन की लिंक दी हुई है तो नोटिफिकेशन डाउनलोड करके ध्यान से पढ़ लीजिए, उसके बाद ही इस जॉब के लिए अप्लाई कीजिए। दोस्तों, अगर आपको इस जॉब के लिए अप्लाई करना है तो हमने यहाँ पे अप्लाई की लिंक भी दी है। इस लिंक के माध्यम से पहले आपको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है, उसके बाद आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही दोस्तों, हमने यहाँ पे एक वीडियो की लिंक भी दी है। अगर आपको जानना है कि किस तरीके से आपको इस जॉब के लिए स्टेप बाय स्टेप तरीके से अप्लाई करना है तो इस वीडियो के माध्यम से पूरी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आप देख सकते हो। दोस्तों, इन सभी जॉब्स की डिटेल्स आपको हमारे एंड्रॉइड ऐप में मिल जाएगी, जिसका नाम है CG Resettlement. ऐप का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। यहाँ पे दोस्तों अभी तीसरी वैकेंसी गुजरात फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की तरफ से निकल के आ रही है। यह वैकेंसी दोस्तों फॉरेस्ट गार्ड पोस्ट के लिए है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं जॉब इन्फॉर्मेशन की तरफ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, ये जॉब भी गवर्नमेंट सेक्टर की जॉब है और इस जॉब के लिए आपको nineteen thousand nine hundred and fifty rupees per month की सैलरी दी जाएगी। ये जो सैलरी है दोस्तों वो पाँच साल के लिए फिक्स्ड रहेगी। ये जॉब दोस्तों गुजरात स्टेट के लिए है और यहाँ पे टोटल 823 वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें से 61 वैकेंसीज Exservicemen भाइयों के लिए रिजर्व रखी गई है। एज लिमिट की अगर हम यहाँ पे बात करें तो मैक्सिमम एज 34 इयर्स रखा गया है। प्लस यहाँ पे Exservicemen भाइयों को एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन भी गवर्नमेंट के रूल के अनुसार दिया जाएगा। इस जॉब के लिए अप्लाई करने के लिए लास्ट डेट 15 नवंबर 2022 रखा गया है और इसके लिए आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना पड़ेगा। यहाँ पे दोस्तों क्वालिफिकेशन में ट्वेल्थ पास की रिक्वायरमेंट बताई गई है। एप्लीकेशन फ़ी में यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ की एप्लीकेशन फ़ी एप्लीकेबल होगी। दोस्तों इस जॉब के लिए आप ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं जॉब डिस्क्रिप्शन की तरफ। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मोड ऑफ सिलेक्शन में आपका जो सिलेक्शन होने वाला है इस जॉब के लिए ये रिटन टेस्ट के बेस पे होगा, जो कि ऑब्जेक्टिव टाइप होगी। उसी के साथ physical efficiency test, walking test, इन सभी के बेस पे आपका सिलेक्शन होने वाला है। एग्जामिनेशन डिटेल्स में अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो आपकी जो रिटन टेस्ट होने वाली है उसमें टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे टू हंड्रेड मार्क्स के लिए और टाइम ड्यूरेशन वो यहाँ पे टू आवर्स की होगी। सब्जेक्ट्स में अगर हम यहाँ पे देखेंगे दोस्तों तो general science, general mathematics, Gujarati language, knowledge related to forest, ये सभी सब्जेक्ट्स होंगे। यहाँ पे दोस्तों निगेटिव मार्किंग भी होगी, हर एक रॉन्ग आंसर के लिए पॉइंट ट्वेंटी फाइव मार्क्स आपके काटे जाएंगे और यहाँ पे मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स फोर्टी परसेंट है। वॉकिंग टेस्ट में दोस्तों अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो मेल कैंडिडेट्स को 25 किलोमीटर्स 4 आवर्स में कंप्लीट करने होंगे और फीमेल कैंडिडेट्स को 14 किलोमीटर्स 4 आवर्स में कंप्लीट करने होंगे।
दोस्तों, यहाँ पे नीचे Exservicemen के लिए डिस्ट्रिक्ट वाइज रिजर्वेशन दिया गया है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, अमरेली के लिए सात वैकेंसीज, अरवली के लिए एक वैकेंसी, कच्छ के लिए दो वैकेंसीज, गिर सोमनाथ के लिए एक वैकेंसी, छोटा उदयपुर के लिए चार वैकेंसीज, जूनागढ़ के लिए ग्यारह वैकेंसीज, डांग के लिए तीन वैकेंसीज, तापी के लिए पाँच वैकेंसीज, दाहोद के लिए चार वैकेंसीज, नर्मदा के लिए तीन वैकेंसीज, पंचमहाल के लिए तीन वैकेंसीज, बनासकांठा के लिए दो वैकेंसीज, भावनगर के लिए पाँच वैकेंसीज, भरूच के लिए एक वैकेंसीज, महिसागर के लिए दो वैकेंसीज, वडोदरा के लिए एक वैकेंसी, वलसाड के लिए दो वैकेंसीज, सबरकांठा के लिए दो वैकेंसीज, सूरत के लिए दो वैकेंसीज। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं नोट में मेंशन किया गया है कि कैंडिडेट्स को गुजराती लैंग्वेज आनी ज़रूरी है। यहाँ पे दोस्तों एग्जामिनेशन की जो मीडियम होगी वो गुजराती में होगी। और पाँच साल के बाद दोस्तों आपकी जो सैलरी है वो आपके परफॉर्मेंस के बेस पे एटीन थाउजेंड से लेके fifty six thousand nine hundred rupees per month की जाएगी। दोस्तों अगर आपको इस जॉब के बारे में और भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप यहाँ से ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हो। हमने जॉब डिस्क्रिप्शन सेक्शन में ऑफिशियल नोटिफिकेशन की लिंक दी हुई है, तो नोटिफिकेशन डाउनलोड करके ध्यान से पढ़ लीजिए, उसके बाद ही इस जॉब के लिए अप्लाई कीजिए। दोस्तों अगर आपको इस जॉब के लिए अप्लाई करना है तो हमने यहाँ पे अप्लाई की लिंक भी दी है। इस लिंक के माध्यम से पहले आपको रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना है, उसके बाद आप इस जॉब के लिए अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही दोस्तों हमने यहाँ पे एक वीडियो की लिंक भी दी है। अगर आपको जानना है कि किस तरीके से आपको इस जॉब के लिए स्टेप बाय स्टेप तरीके से अप्लाई करना है तो इस वीडियो के माध्यम से पूरी स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस आप देख सकते हो। दोस्तों हमने यहाँ पे फॉरेस्ट गार्ड की सिलेबस की लिंक भी दी है। साथ ही दोस्तों हमने यहाँ पे एग्जाम के लिए प्रिपरेशन बुक की लिंक भी दी हुई है।
तो दोस्तों ऐसी कई जॉब्स के बारे में रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए हमारा एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि आपको Exservicemen से जुड़ी सारी जॉब और न्यूज़ की अपडेट्स रेगुलर बेसिस पे मिलती रहे। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।